तो आज मैं बनाने जा रही हूँ पनीर पॉपकॉर्न। उसके लिए लिया है ये सादा आटा है, आधा कप, और आधा कप ही हम ले लेंगे कॉर्नफ्लोर। और इसके बाद मैं डाल रही हूँ यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच के करीब, काले मिर्च पाउडर एक चम्मच। काली मिर्च को हमने कूट के तैयार किया है, आप देख सकते हैं बहुत बारीक नहीं है। इसके साथ में डाल देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन कद्दूकस किया हुआ। और उसके बाद में मैं डाल दूँगी यहाँ पे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, साथ में डाल देंगे एक चम्मच चाट मसाला। यहाँ पे अगर आप कम तीखा पसंद करते हैं तो गरम मसाला न डालें। और अब डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच नमक, क्योंकि चाट मसाला है उसमें हल्का नमक रहता है। मिक्स कर देंगे एक बार अच्छे से। ड्राई इंग्रेडिएंट्स एक बार मिलाने के बाद में हम इसमें पानी डालेंगे और धीरे धीरे से इसका एक थिक बैटर तैयार करेंगे। तो ये देखिए, बस हल्के हाथों से मिलाते जाना है। इस बात का ध्यान रखना है कि बैटर बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए, तभी आपके जो पनीर के पॉपकॉर्न है वो बहुत ज़्यादा अच्छे बनेंगे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी थिक है ये, और इसके साथ मैं इसकी कंसिस्टेंसी भी बता रही हूँ मैं आपको। ये देखिए, बस इसी तरह का बैटर आपको तैयार कर लेना है। बैटर हमारा तैयार है और अब मैंने लिया यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम के करीब पनीर और उसे मैंने इस तरह से बड़े बड़े क्यूब्स में कट कर लिया है। हमें क्या करना है, इन पनीर को इसके अंदर डुबोना है और अच्छे से कोट कर लेना है इसके ऊपर। बस एक बार इसे अच्छे से कोट कर दिया है, निकाल देंगे इसे और अब डालेंगे इसे कॉर्नफ्लेक्स में। तो यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लेक्स को हल्का सा क्रश कर लिया है, आप चाहें तो इसे ब्रेड क्रम्स में भी इस तरह से कोट कर सकते हैं। ये देखिए, बस अच्छे से कोट कर लेना है। बस एक बार अच्छे से कोट करके और तैयार कर लेना है। तो पहले क्या करेंगे, हम सारे पनीर क्यूब्स इस तरह से तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, सारे पनीर क्यूब्स हमने तैयार किए हैं और उसके बाद में यहाँ पे हमने तेल गरम कर दिया है। इसके अंदर अच्छे से डीप फ्राई करेंगे। बस यहाँ ध्यान ये रखना है कि इन्हें फ्राई बहुत अच्छे से करना है। जब तक ये क्रंची नहीं हो जाए तब तक इन्हें फ्राई करना है। जैसे ही आपको अच्छे से क्रंच आ जाए इसके ऊपर, तब इसे बाहर निकालें। एक बार फ्लेम को हाई रखें और उसके बाद में मीडियम कर लें फ्लेम को। बहुत अच्छे से जब क्रंच आए तभी निकालें। यहाँ इस बात का ज़रूर ध्यान रखें, तभी ये ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। ये रेसिपी इंस्टेंट होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और इसे आप पार्टी स्टार्टर में यूज़ करें, बहुत अच्छा लगेगा सभी को। तो बस पनीर पॉपकॉर्न हमारे बनके तैयार हैं, निकाल लेते हैं इन्हें जल्दी से बाहर। ये देखिए, आप देख सकते हैं काफ़ी क्रिस्पी हो चुके हैं और इसके बाद में बस हल्का सा तेल निकलने देना है और इसे सर्व करें सॉस के साथ, मेयोनीज़ के साथ, बहुत अच्छे लगते हैं। आपको अगर मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक पॉपकॉर्न मैं आपको कट करके बताती हूँ कि कितने ज़्यादा क्रंची बने हैं। ये देखिए, बहुत टेस्टी लगते हैं। टेस्टी होने के साथ साथ में हेल्दी भी हैं। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।